प्रेंट्स विल्कम टू माइ योटूब चैनल सपोर्ट एवरिवन आपने थंबल सही पड़ा चीहां आप भी होंगे सफल इस लागडाउन में आपके जो भी सपने नीचे दब चुके हैं जो भी सपने पीछे चुट सुके हैं उन सपनों को मैं आगे लाने का काम करूँगा उन सपनों को मैं फिर से उभारने का काम करूँगा आपके अंदर जनून और एनरजी भरूँगा जिससे आप अपने सपनो को साकार कर सके और आस्मान की उचाईओं को छो सके. जिहां फ्रेंड्स, I am Iran Khan, England and motivational speaker. आपने अभी मेरे चैनल को subscribe नहीं किया, तो चैनल को subscribe करें, like करें और जादे-ज़चे टकर सकें तकि मेरा ये वीडियो उन लोगों तक पहुच जाय, जिनके सारे सपने दवे हैं मैं आप लोगों को बता हूँ आप सफल कैसे हूँ अपने एनरजी को हाई कैसे करें उससे पहले मैं आपको एक स्टोरी सुनाना चाहता हूँ देखो सफल तो अपने जिन्दगी में हर कोई होना चाहता है कामियाब हर कोई होना चाहता है अपनी जिंदगी में पर उन्हें लगता है कि उनका बैक ग्राउंड सही नहीं है वो अच्छे से विलांग नहीं करते हैं उनको को सपोर्ट करने वाला नहीं है आज ये स्टोरी आपके जिंदगी बदद देखा मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप इस वीडियो को बुरा देखें और वीडियो तो के लास तक आपका थोर्ट प्रसेस आपका सोचने की जो capability होगी आपका सोचने का जो तरीका होगा नजरिया होगा वो सारा बदल जाएगा देखते हैं ये वीडियो को लास तक सुरू करते हैं कहानी जो आपकी बेचने वाले आदमी की और एक छोटे से बच्चे की आदमी की जिसमें दोनों के बाचीवत में आपकी जिंदगी बदल सकती है शुरू करते हैं इस कहानी को एक गुबारा बेचने वाला था वो गुबारे को बेचकर अपने फैमली की जीविका चलाता था वो गाउं जाता जाता वो गुबारा लगाता लेकिन उसके अंदर एक खाश्यत थी वो क्या देखता कभी भी उसकी बिक्री कम हो रही है तो वो क्या गरता एक दो बैलून हवा में छोड़ देता और हवा में जब उपर जाता गुबारा तो बच्चे इसको देकर प्रोसाहित हो जाते वो तेजित हो जाते उस गुबारे को खरिदने के लिए पर फुलित हो जाते पुरी तरीके से जब भी उसकी बिक्री कम होती वो एक गुबारा हवा में छोड़ देता एक बार वो एक घाट के किनारे वहाँ पे कुछ बच्चे खेल रहे थे वहाँ ये गुबारा बेच रह फिर जब देखा इसकी बिक्री कम हो रही है तो एक लाल गुबारा हवा में छोड़ा और वो उपर चला गया ये सब एक छोटा सा बच्चा काफी दूर खड़ा देख रहा था उसको उसे रहा नहीं गया वो उस आदमी के पास पहुचा जो गुबारा बेच रहा था उस चोट बच्चे को बहुत ध्यान से देखा और बहुत है रहानी भरी निगाहों से देखा और उसने कहा अफकोर्स जाएगा फिर चोटे बच्चे ने कोश्चन किया उस आदमी से कि अगर ये लाल वाला गुबारा हवा में छोड़े तो क्या ये उपर जाएगा फिर से वो हैरानी पूरवग बहुत ही सो समझ कुछ बच्चे को समझाया मैं चाहता हूँ आप ये सुने आपकी जिन्दगी आपकी थौट प्रोसेस ये बदल के रख देगा उस गुबारे बेचिने वाले ने उस बच्चे से बहुत ही सावधानी पूरवग वहा कि गुबारा हावा में छोन इससे कोई फरक नहीं पढ़ता है कि इस चोदा सो ग्राम के दिमाग के अंदर क्या है यही डिसाइड करेगा कि आप अपने जिंदगी में ऊपर कितना जाएंगे आप किसी भी फैमिली से बिलाउं करते हो किसी भी सहर से बिलांग करते हूं से कोई फरक पढ़ने वाला नही आपके अंदर क्या है यह आपका एटिट्यूड का है यह डिसाइड करेगा आप कितने उपर तक जाने वाले हैं और कितनी उचाईयों तब चूने वाले हैं तो आपको कभी भी अगर ऐसा लगता है कि आप जिन्दगी में कुछ नहीं कर सकते, जिन्दगी में शादू उपर नहीं जा सकते, जिन्दगी में सफल नहीं हो सकते, काम्याब नहीं हो सकते, तो आप ये गलत सोच रहे हैं, आप अपके जिन्दगी में वो सब हासिल कर सकते ह जो सब आप सोच रहे हैं मैं आपके लिए चार लाइन बोलना चाहूंगा कि तुफान में तास का घर नहीं बनता तुफान में तास का घर नहीं बनता रोने से बिगड़ा मुकदर नहीं बनता कि दुनिया को जीतने का होसला रखो एक हार्ट से कोई फकीर और एक जीत से कोई सिकंदर नहीं बनता आपको कहीं लगता है एक हार आपकी हुई है तो फिर से जिन्दगी में बाउंस बैक करें और उसको दिवारा से कोसिस करें और फिर से उठके अपने कामियाबी को लोगों को दिखाएं और अपनी सफलताओं को लोगों सामने लाएं और उन आस्मान के उचाईयों को छोले जिनकी आपने सोची है, जिनकी आप कलपना किये हैं उम्मिद करता हूँ आप सब को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सबस्क्राइब करें वेल आइकुन को ज़र्याइब पैस करें इस वीडियो को जदा जढ़ शेयर कर सकें ताकि मेरी बातें उन सब तक पहुचें जिनकी सफने दब चुके हैं उनके सफने को भारे काम परऊंगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया